देखो, घर के लिए ऐसा texture दीवार पे अगर आप चाहते हो, देखो एक बहुत अच्छा texture दीवार पे दिख रहा है और ये सामने वाला texture जो दिख रहा है ये है stucco marble पेंट। जी हाँ, ये कोई टाइल नहीं है, मार्बल नहीं है, यूवी शीट नहीं है, ये stucco का पेंट है, तरीके से लगाया गया है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको अपनी एक कोई भी दीवार है, लॉबी की या रूम की, हाईलाइटर करवाना है, stucco पेंट करवानी है, ऐसे पैटर्न बनाने हैं तो कितना खर्चा आ जाता है उसका कंप्लीट मैं बताने वाला हूं। लेबर प्लस मटेरियल का खर्चा कैसे कैसे आप करवा सकते हो। जैसे ये पैटर्न्स आप देख रहे हो, ये सारे पेंटेड पैटर्न है, कोई मार्बल टाइल या इटालियन मार्बल कुछ नहीं लगा है, ये पेंटेड है। जो texture paint भी आपने देखा होगा, पहले texture paint होता था, आजकल stucco चला हुआ है। stucco में मार्बल शेड आपको चाहिए, सिंपल शेड चाहिए, हर किस्म की शेड मिल जाएगी। तो कंप्लीट वीडियो देखो, सारी डिटेल इस वीडियो में मिल जाएगी। लगाना कैसे है और मिस्त्री को बताना है इस तरीके से नहीं, इस तरीके से कर कि लाइफ उसकी ज़्यादा हो। चलो ये texture मैं आपको दिखा देता हूँ। कुछ ऐसा texture अगर वॉल पे चाहिए, इसको बनाया कैसे जाता है, और लास्ट में मैं काफ़ी texture आपको दिखाऊंगा और उसके रेट भी बताता जाऊंगा, मटेरियल प्लस लेबर का कितना रेट उस texture में आएगा। इस texture को बनाने का देखो, एशियन पेंट का हमने इसमें stucco पेंट यूज किया है, तो काफ़ी अच्छा यूज, काफ़ी अच्छी लुक एशियन पेंट में आती है और लाइफ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। मैं दिखा देता हूँ। देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, primer plus putty plus primer का मतलब एक कोट आपको चढ़ा देना है कि आपकी जो वॉल है बिल्कुल स्मूथ हो जाए। जब वो हो गई फिर उसके बाद stucco पेंट एशियन पेंट का आपको ले आना है, उसका एक कोट आपको परफेक्टली चढ़ाना है उस पर, मतलब एक जैसा पूरी दीवार पे होना चाहिए और एक दीवार पे ये अच्छा लगेगा, पूरी अगर बोलो पूरी दीवारों पे ये अच्छा नहीं लगेगा। रूम की एक दीवार कोई भी बेड के पीछे वाली, जहाँ आपके लॉबी का हाईलाइटर, ड्राइंग रूम का हाईलाइटर, वहाँ उस दीवार को आपको ये stucco पेंट आपको ये कैसे बकेट में आता है, मतलब आपका जैसे पुट्टी जैसी रहती है वेट पुट्टी, वैसे ये stucco पेंट आपको आएगा, आपको बेज या वाइट कलर में ही मिलेगा, इसमें कलर बाद में मिक्स किए जाते हैं। ठीक है, ये आया, इसको आपको पूरी वॉल पे अच्छे से लगा देना है और उसको चार से छः घंटे के लिए छोड़ देना है। मिस्त्री क्या करते हैं, एक दो घंटे के बाद उसको सूख के उस पर काम करने लग पड़ते हैं, नहीं, इसको चार से छः घंटे तक आप सूखने दीजिए। उसके बाद आपको क्या होता है, सारी कहानी क्या है शेड्स की। फिर उसको जो भी आपको मार्बल पैटर्न, आपको कोई भी टाइल का पैटर्न पसंद आता है, जैसे मैं मैं आपको मेंशन करूं, वाइट पे अगर गोल्डन या ब्लैक texture या कुछ कलरफुल डार्क कलर का texture देते हो बहुत अच्छा लगता है। जो बेस है, मतलब जो पहला कोट है वाइट रखना और आगे अंदर बाहर जो रहेगा वो आप डार्क कलर का कोई भी शेड दे सकते हो, बहुत सुंदर दिखता है। तो आपको क्या करना है, texture पहले पेंसिल से ड्रॉ कर लेना है दीवार पे। जब texture कर लिया उसके बाद आपका पेंटर क्या करेगा, वो वो texture आपके लिए बना देगा, पूरा मार्बल की तरह वो लुक दे देगा। जब एक बार वो काम हो गया, उसके बाद सैंड मशीन से या जो पेपर आता है उससे अच्छे से पूरी दीवार को रब कर लेना, अच्छे से स्मूथ बना लेना पूरी दीवार को। जैसे वो स्मूथ हो जाती है उसके बाद बफिंग मशीन लेना है आपको, पेपर नंबर थ्री थाउजेंड से फाइव थाउजेंड के बीच, उसको वैक्स लगानी है, जो वैक्स आती है स्मूथनेस के लिए, वो लगा के अच्छे से पूरे सरफेस पे बफिंग कर लो।
इतना अच्छा प्यारा लुक आपको मिलेगा कि आप देखते रह जाओगे, मतलब बहुत सुंदर लुक, जैसे ये सामने आप देख रहे हो, ये लुक आपको देखने को मिल जाता है। तो अभी मैं आपको क्या करता हूं, इसकी डिटेल दे देता हूं कि आपको खर्चा कितना आएगा, कितना आपको पैसे लगने वाले हैं।
देखो कोई एक दीवार आपकी 10 बाई 10 की दीवार है, आपके जितना भी एरिया होगा 10 बाई 12 का, 10 बाई 15 का, इतना ही एरिया रहेगा, ठीक है। उन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेना, 10 बाई 10 सौ स्क्वायर फीट हो गया। देखो मटेरियल प्लस लेबर रेट, अगर आपको वो जो texture अभी देखा आपने पिक्स में, मार्बल texture कोई चाहिए तो डेढ़ सौ रुपया पर स्क्वायर फीट के हिसाब से पड़ता है आपको, मटेरियल प्लस लेबर दोनों। मैं आगे आपको पूरा क्लियर करने वाला हूं क्या क्या रखता है, ठीक है। सौ से सौ स्क्वायर फीट एरिया था, डेढ़ सौ से मतलब पंद्रह हजार रुपया लगेगा आपको वो texture करवाने का। अभी फायदा क्या है, देखो सब बोलेंगे कि मार्बल टाइल लगा देंगे, मार्बल टाइल लगाओगे वैसा texture कभी मार्बल टाइल में नहीं आपको मिलेगा, वैसी शाइन कभी मार्बल टाइल में नहीं मिलेगी। और एक जो पैटर्न आपको पसंद आता है, जिस कलर में आपको पैटर्न पसंद आता है उस कलर में वो पैटर्न बनवा सकते हो जो आपको टाइल मार्बल में नहीं मिलेगा। एक बहुत अच्छी लग्जरी लुक मिलती है, कभी भी एक दीवार को करवा के देखना अपने लॉबी की, ड्राइंग रूम की या बेड के पीछे में, तो बहुत अच्छी लगती है। देखो अगर आप लेबर रेट मटेरियल खुद लाते हो, लेबर को हायर करते हो, तो तीस से साठ रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से लेबर रेट इस समय चल रहा है, जिसमें तीस रुपए का बेसिक रेट आपका डिजाइन रहेगा। मैं दिखाऊंगा आगे आगे क्या डिजाइन का क्या खर्चा पड़ता है। तो तीस से साठ रुपया चल रहा है, मटेरियल रेट चालीस से दो सौ, दो सौ से ज्यादा भी जाता है। तो मतलब आपको अगर लेबर हायर करते हो, मटेरियल आप कुछ भी ले आओ। अभी मैं आपको दिखाता हूं डिजाइन और उनके रेट, तो आपको और आइडिया लगेगा। देखो जैसे ये texture देख रहे हो, ये भी एशियन पेंट का texture है, एक सौ बीस रुपए पर स्क्वायर फीट है, जिसमें मटेरियल प्लस लेबर दोनों है। तो ये texture अगर करवाते हो तो आपको एक सौ दस, एक सौ बीस रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से खर्चा पड़ जाता है। जैसे ये texture है, मतलब ये एक सौ दस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपको खर्चा पड़ेगा। सिंपल texture है, ब्राउन कलर में texture है, बहुत अच्छा texture दिखता है। देखो ये texture जो है ये थोड़ा कॉस्टली है, दो सौ चालीस रुपये पर स्क्वायर फीट ये texture है, ग्रेइश में और यहाँ गोल्डन में उसको शाइन दी हुई है। तो ये बहुत अच्छा texture दिखता है, कोई भी हाईलाइटर वॉल आप इसको कर सकते हो। ये texture अपने बेड के पीछे बहुत सुंदर दिखता है, नब्बे रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। मतलब आप वॉलपेपर की जगह इसको भी यूज कर सकते हो, ये भी आपके घर को एक चार चांद लग्जरी लुक दे देता है। ये जो रेट मैं बता रहा हूँ मटेरियल प्लस लेबर के रेट है। ये जो आप ग्रेश में texture देख रहे हो, मार्बल texture ये है, ये दो सौ तीस रुपया पर स्क्वायर फीट के हिसाब से खर्चा आता है। मैं साठ रुपये से स्टार्ट हो जाता है और आगे तीन सौ, चार सौ पर, पर स्क्वायर फीट चला जाता है। ये अस्सी रुपये पर स्क्वायर फीट के पड़ जाता है। तो अगर आप खुद से मटेरियल लाते हो तो यही texture आपको साठ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से चल जाएगा। तीस रुपये का मटेरियल, तीस रुपये लेबर चार्ज। और ये सामने जो texture दिख रहे हो बहुत सिंपल, बहुत सुंदर texture दिखता है, बहुत पुराना texture है लेकिन आजकल चल रहा है। साठ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से ये आप अपने रूम में, अपने कमरे में करवा सकते हो। और साथ ही साथ ये जो texture मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ रेड, रेड में, तो ये एक सौ बीस रुपया स्क्वायर फीट का texture है और ये बहुत विंटेज लुक आपके घर को एक देता है, तो ये texture भी आप करवा सकते हो। सामने जो texture है ये दो सौ अस्सी रुपये पर स्क्वायर फीट का texture है, तो ये भी अपने करवा सकते हो। तो मतलब stucco paint एक काफ़ी अच्छा आइडिया आपकी वॉल को हाईलाइट करने के लिए। तो अगर आप सोच रहे हो तो आपको साठ रुपये से डेढ़ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से खर्चा पड़ जाएगा, तो आप इसके बारे में सोच सकते हो।